दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि मखाने के क्या फायदे हैं, मखाने को उपयोग करने का सही तरीका क्या है, कौन सी बीमारी में हमें मखाने को किस तरह से खाना खाना चाहिए, ये सारी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। वैसे तो दोस्तों मखाने की तासीर ठंडी होती है, परंतु पूरे 12 महीने आप इसका उपयोग कर सकते हैं, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है मखाना खाने का। तो अलग-अलग तरीके बता रही हूँ दोस्तों मखाने को खाने का। बहुत सी बीमारियों से हमें बचाता है मखाने का सेवन। बहुत ही पौष्टिक होता है दोस्तों, पौ-, पोषक तत्वों का खजाना होता है मखाना। तो इस तरह से मखाने का पैकेट आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में, ड्राई फ्रूट की शॉप में बहुत आसानी से मिल जाएगा और बहुत ज़्यादा ये महंगा भी नहीं आता दोस्तों, बहुत ही सस्ता आता है, बहुत ही फायदेमंद है। भरपूर मात्रा में कैल्शियम, मैग्नीशियम होता है इसमें, जिंक और कॉपर होता है। मखाना खाने से हमारे को हड्डियों के दर्द से राहत मिलती है, जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो सबसे पहले मखाने को आपको थोड़ा सा सेक लेना है दोस्तों। मखाना खाने से दोस्तों जो लोग शुगर पेशेंट है, जिन्हें मधुमेह की बीमारी है, डायबिटीज की परेशानी है दोस्तों, उनके लिए मखाना बहुत ही फायदेमंद है। एक कटोरी मखाने को यदि वे ड्राई रोस्ट करके नाश्ते के रूप में लेंगे दोस्तों, तो जो शुगर की बीमारी है वह जड़ से समाप्त हो जाएगी। केवल 15 दिन लेकर देखें, आपको खुद को आपका शुगर लेवल कंट्रोल होता दिखाई देगा। और साथ ही साथ जो बीपी वाले पेशेंट हैं, जिन्हें ब्लड प्रेशर है दोस्तों, हाई बीपी है, उन्हें भी मखाने का सेवन जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों मखाने में भरपूर मात्रा में पोटेशियम होता है, इसलिए जो हाई बीपी वाले पेशेंट हैं उन्हें मखाना जरूर खाना चाहिए, बीपी कंट्रोल होता है। और मखाने में सोडियम की क्वांटिटी बहुत कम होती है, इसलिए ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। नाश्ते के रूप में लें आप मखाने को, आप चाहें तो दूध में डालकर मखाने को लें, इससे हड्डियों के दर्द से आपको राहत मिलेगी। या फिर जैसे मैं आपको भी बता रही हूँ, एक चम्मच घी में मैंने मखाने को भून लिया है। ज़्यादा घी का इस्तेमाल ना करें दोस्तों यदि वजन कम करना है। वजन को कम करने में भी मखाना बहुत ही फायदेमंद है दोस्तों। हमारा वजन तेजी से कम होता है क्योंकि मखाने में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है और मखाना खाने से हमारा पेट भरा भरा रहता है, भूख कम लगती है, तो वजन तेजी से कंट्रोल होता है। तो सबसे पहले दोस्तों मैंने मखाने को बढ़िया 10 से 12 मिनट तक स्लो फ्लेम पर बढ़िया अच्छा भून लिया है और अब इसे थोड़ा सा चटपटा करेंगे ताकि हम इसे आसानी से खा सकें। तो यहाँ पर मैंने, अम, मैगी मसाला डाला है। आप कोई भी मसाला डालें जो भी आपको पसंद है, चाहे तो चाट मसाला डालें, चाहे तो ऑरिगेनो डालें, चाहे तो थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग डालें ताकि थोड़ा अच्छा चटपटा बन जाए। काली मिर्ची, नमक, जीरा, काला नमक डालें, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं यदि चटपटा पसंद करते हैं। तो इस तरह से आप मखाने का नमकीन बनाकर रख लें।
जो शुगर पेशेंट है, जिन्हें डायबिटीज है, रोज एक कटोरी खाएं। जिन्हें हाई बीपी है वो इसे जरूर खाएं। जो लोग वजन कम करना चाहते हैं उन्हें तो जरूर मखाने का प्रयोग करना चाहिए, तेजी से वजन कम होता है। जिन्हें नींद नहीं आती है दोस्तों, अनिद्रा की परेशानी है, उन्हें भी मखाने का सेवन जरूर करना चाहिए। इसके अलावा मखाना खाने से हड्डियों के दर्द से राहत मिलती है, चाहे जोड़ों का दर्द हो, चाहे घुटनों का दर्द हो या कमर का दर्द हो। जॉइंट पेन के लिए मखाने का सेवन बहुत ही फायदेमंद है, तो हड्डियों के दर्द से आपको आराम मिलेगा। तो चलिए अब बताती हूँ दोस्तों, यदि आपको नींद नहीं आती है, अनिद्रा की परेशानी है दोस्तों, और तो उसके लिए हम मखाने का सेवन किस तरह से करें। यहाँ पर मैंने दूध लिया है दोस्तों, तो आपको क्या करना है, कभी भी फुल फैट मिल्क का इस्तेमाल नहीं करना है, दूध की मलाई निकाल कर ही आप दूध लें। इससे क्या होता है दोस्तों, हमारा वजन भी नहीं बढ़ता है, हमें लो फैट मिल्क ही लेना चाहिए। बच्चों को आप चाहे तो मलाईदार दूध दे सकते हैं। यहाँ पर
इसके अलावा दोस्तों जॉइंट को हेल्दी रखने के लिए आप यहाँ पर एनवेदा का जॉइंट सपोर्ट की ये सप्लीमेंट भी ले सकते हैं। इससे आपके जो जॉइंट है वो हेल्दी भी रहेंगे, इनमें खासकर फ्लेक्सिबिलिटी भी बनी रहेगी। आप इस टैबलेट को प्रिवेंशन के तौर पर भी ले सकते हैं ताकि आपको आगे जॉइंट पेन या जोड़ों के दर्द की कोई परेशानी होने ना पाए। 90 टैबलेट का ये बॉटल है दोस्तों, पानी के साथ ही लेना है। आप चाहें तो एक दिन में दो भी ले सकते हैं, एक सुबह एक शाम को, लंच के समय, डिनर के समय आप इसे लें। और साथ ही साथ दोस्तों यदि आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से इसे ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप इस जॉइंट सपोर्ट को लेंगे दोस्तों, प्रिवेंशन के लिए भी आप इसे लेते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम है, इससे आपको जोड़ों के दर्द से राहत मिलेगी। आपके मसल्स, आपके सेल्स जिनमें खिंचाव होता है उनसे भी आपको राहत मिलेगी। खासकर घुटनों के दर्द, कमर दर्द के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है दोस्तों, आप इसे सिर्फ पानी के साथ भी ले सकते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये टैबलेट होती है। आपको एक दिन में दो टैबलेट लेना है दोस्तों, पानी के साथ ही आपको इसे लेना है और कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और कुछ ही दिनों में आपको खुद को राहत मिलेगी, जोड़ों के दर्द से आपको बहुत ही आराम मिलेगा।
पर दोस्तों आपको लेना एक चम्मच तिल, एक गिलास दूध में एक चम्मच तिल का यदि सेवन करेंगे दोस्तों तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी होने ही नहीं पाएगी, ना जोड़ों का दर्द होगा, ना थकावट और ना ही आपको कमजोरी लगेगी। बदन दर्द से राहत देती है तिल, क्योंकि तिल्ली में, तिल में जिसे हम सीसम सीड कहते हैं, भरपूर मात्रा में कैल्शियम, मैग्नीशियम होता है और साथ ही साथ तिल में कुछ ऐसे महत्वपूर्ण एमिनो एसिड होते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभकारी होते हैं। आप चाहें तो तिल को ग्राइंड करके थोड़ा मोटा-मोटा पाउडर बनाकर भी रख सकते हैं, या फिर मेरे जैसे उबलते हुए दूध में डालकर आप इसे पाँच से सात मिनट तक पका लें।
तो दोनों ही तरह से पाउडर बनाएं आप, मखाने का और तिल का, या फिर मेरे जैसे ऐसे ही डाल दें यदि आप लोगों के पास टाइम नहीं है तो, क्योंकि तिल हमारे शरीर में जरूर जाना चाहिए और खासकर ठंड के मौसम में आप इसे कुछ दिन लेकर देखें, दो सप्ताह आप लेकर देखें, आप खुद देखेंगे आपको बिल्कुल भी जोड़ों के दर्द का पता ही नहीं चलेगा। बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है दोस्तों, बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय है ये। उसके साथ ही साथ मखाना खाने से दोस्तों हमारी त्वचा में निखार आता है, हमारे बाल अच्छे होते हैं, बालों में चमक आती है। दूध को मीठा करने कभी भी शक्कर का इस्तेमाल ना करें दोस्तों, शक्कर से हमारे शरीर को कोई फायदा नहीं होता है बल्कि नुकसान ही होता है, वजन भी बढ़ता है। तो दूध को मीठा करना चाहते हैं, मीठा पसंद है, यदि आप डायबिटिक पेशेंट नहीं हैं और मीठा दूध पसंद करते हैं दोस्तों, तो आप डालें छोटा सा टुकड़ा गुड़ का, जैगरी, जैगरी का, या फिर आप डालें यहाँ पर खड़ी शक्कर जिसे हम मिश्री कहते हैं बहुत सी जगह पर, और इंग्लिश में उसे शुगर कैंडी कहते हैं। तो दूध को मीठा करने के लिए मैं यहाँ पर गुड़ का इस्तेमाल करूंगी। वैसे भी ठंड के मौसम में गुड़ जरूर खाना चाहिए। भरपूर मात्रा में गुड़ में आयरन होता है, हमारी हड्डियों को मजबूती देता है, हमारी मांसपेशियों को मजबूत बनाता है गुड़ का सेवन, हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाता है गुड़। तो दोस्तों बढ़िया अच्छा गुड़ डाल दिया है। पाँच से सात मिनट तक स्लो फ्लेम पर इस दूध को उबालना है ताकि तिल, मखाने, गुड़ सब कुछ दूध में पक जाए। तो किसी ना किसी रूप में आप मखाने का सेवन जरूर करें। गर्मा गर्म इस दूध को रात को सोते समय पिएं, नींद भी अच्छी गहरी आएगी। सुबह उठकर आप फुर्ती और ताजगी महसूस करेंगे दोस्तों। तो वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो इस वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर दें। साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, और इस मखाने का सेवन आप जरूर करें, नाश्ते में खाएं, किसी ना किसी रूप में मखाने का सेवन जरूर करें। Thank you for watching my video.